कि हैलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अकाष शोद्री है मैं सस्सी सीजेल के तियारी कर रहा हूं 2017 से और मैं रहें ससी सीजेल 2019 का फोम भढ़ा था और उसका एक्जाम दिया था जिसमें मेरे प्रिलिम्ट्स में मार्क्स आए आउट ओफ 200 में से मेरे मार्क्स मेर नहीं Bowl representing अग्जाम में ऊच्छ में उसके बाद में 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 से वा इक venus ओ इंगलिश का जो एकजाम मोता है मेरे एंगलिश में 175 मांट है 200 में से और मैस में 90.5 मांट अब तक का जो approach percentage बैठ रहा रहा मेरा 91 % बैठ रहा है मेरा बेट मेरा सेलेक्शन नहीं हो रहा है किस वज़े से क्योंकि रिक्रूटिंग एजन्सी ने जो 18 नवंबर को एक्जाम था ससी सीजियल 2019 का वो इतना ही जी रख दिया बागी एक्जामों के कंपेरिटिवली कि हमारे नंबर काट दिये गए इन 190.5 मार्क्स की 200 में से कोई व bleeding नहीं रहे क्या सर्वन प्रिलीम्स में तियारी नहीं की थी क्या मेरे 180 90 परसेंट मार्क्स वहाँ पे नहीं आये थे 40 लगवख 38 मार्क्स मेरे प्रिलीम्स में 32 मार्क्स मेरे जादा है कटोफ से इंगलिस में मेरे लगवग 90% marks है मैच में मेरे 95.25% marks है क्या मेरी गलती है सर इसमें कि आपने paper easy दे दिया मैं तीन राज से सो नहीं पाया हूं सर जिस दिन से ररी जल्टाया है मैं कैसे बोल दू अपने पिता से अपनी मा से कि मेरा selection नहीं होगा सर कैसे बोल दू मैं इस चीज को मेरा roll number 22-0-12-88-9-5 है मैं कैसे कह दू इस चीज को मैं अपने पिता जी की नोगरी छुड़वाना चाहता था मेरे पिता जी security guard की नोगरी करते है रोज 8 km cycle चलाते है 8 km cycle चलाके वापस आते है मैं 12 गंटे library में पढ़ता हूं मैं footage दिखा सकता हूं मैं 12 गंटे library में पढ़ा हूं सर रोज रोज पढ़ा हूं सर रोज 14 गंटे रहा हूं सर में library में 14 गंटे 16 गंटे रहा हूं में library में क्या करें सार इस चीज को लेके क्या solution है सर क्या recruiting agency को इतना sense नहीं है ABC के बाद तुम पूछोगे तो हम डी लिख के आएंगे इतना sense रोना चाहिए ना सर इतना sense है recruiting agency के पास तो सर वो कैसे कर सकते हैं सर यह हमार साथ में जाक हमने तो मेहनत करी थी सर हमने कुछ नहीं बोला सर किसी को तो पढ़ रहे थे जिर कर दो